दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपना glowroad wallet का पैसा अपने बैंक में ट्रांसफ़र अगर आप चाहते हैं करने के लिए या अगर आप चाहते हैं उसे यूज करने के लिए, तो आप किस तरह से आप अपना glowroad wallet का पैसा आप अपने bank account में कैसे आप ट्रांसफ़र करेंगे या उसे अगर आपको यूज करना है तो आप कैसे यूज कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर glowroad app ओपन किए हैं। सबसे पहले नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा my account, आप सिंपल यहाँ पर करेंगे क्लिक। इसके बाद ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा my wallet, आप यहाँ पर कर देंगे क्लिक। आपका जितना भी वॉलेट में बैलेंस होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ निन्यानवे रुपया अभी हमारे glowroad wallet में बैलेंस जो है पहले से पड़े हुए हैं। इस पैसे को आप कैसे bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या आप कैसे यूज करेंगे, ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एफ ए क्यू, आप सिंपल यहाँ पर कर देंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा can I transfer glowroad wallet balance to my bank account, यहाँ पर आप सिंपल करेंगे क्लिक। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा no glowroad wallet balance can not be transfer to your bank account, यानी कि दोस्तों आप glowroad wallet balance को आप अपने bank account में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। लेकिन ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा how can I use glowroad wallet, यहाँ पर आप सिंपल करेंगे क्लिक। यहाँ पर बताया गया है दोस्तों कि आप इस पैसे को आप बहुत ही आसानी से किसी भी शॉपिंग करते समय में आप यहाँ पर इस पैसे को यूज कर सकते हैं। आपको किस तरह से यूज करना है हम आपको बता रहे हैं, आपको सिंपल बाय करना होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको होम पेज में कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप कोई भी एक सामान सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको सामान खरीदना है यहाँ से आप बहुत ही आसानी से सामान कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मानकर चलिए इनमें से कोई भी आपको एक सामान लेना है तो आप उसे सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी सामान खरीदना है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसके बाद फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई भी सामान खरीदना होगा तो यहाँ से आप कोई भी एक सामान को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने फॉर एग्जांपल यहाँ से अगर आपको कोई भी सामान खरीदना है तो यहाँ पर आप उस सामान को सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपको सामान खरीदना है यहाँ पर आप उस सामान को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बाई now, आप सिंपल यहाँ पर करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपका जितना भी इसके बाद यहाँ पर आपका जितना भी आइटम होगा देखने को मिल जाएगा। जो भी आपको लेना है आप यहाँ से बहुत ही आसानी से आप खरीद सकते हैं। जैसे कि मानकर चलिए जो भी आपको यहाँ से कोई भी सामान लेना है आप सेलेक्ट करके सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, आप सिंपल कंटिन्यू पर कर देंगे क्लिक। यहाँ पर आप जिस एड्रेस पर अपना सामान को आप लेना चाहते हैं उस एड्रेस का यहाँ पर उस एड्रेस का डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद आपको सिंपल करना होगा कंटिन्यू पर क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। आप देखिए दोस्तों मेन चीज़ हम आपको बताते हैं। अगर मान कर चलिए कोई भी अगर आप यहाँ से सामान खरीदे हैं और इस पैसे को और इस सामान को अगर आप कैश ऑन डिलीवरी में लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर glowroad wallet का पैसा आप यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी अमाउंट होगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी माइनस जो है टोटल डिस्काउंट जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। लेकिन दोस्तों यही सामान अगर आप ऑनलाइन फ़ोन पे या गूगल पे से अगर आप पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ कैशबैक आपको देखने को मिल जाता है। यानी कि आप GlowRoad जैसे कि दोस्तों कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर आप कोई भी सामान आप खरीद रहे हैं, अगर आप कैश ऑन डिलीवरी में अगर आप सामान लेंगे तो यहाँ पर आप GlowRoad wallet का पैसा आप यूज नहीं कर सकते हैं। लेकिन वही अगर आप कैश ऑन डिलीवरी में ना लेकर अगर आप फ़ोन पे या गूगल पे के जरिए अगर आप कोई भी सामान यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं तो यहाँ पर आपका जो है GlowRoad wallet का पैसा यूज हो सकता है, वो भी पाँच परसेंट। तो कुछ दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप GlowRoad wallet का पैसा आप यूज कर सकते हैं।